Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप अभी तक हमारे फ्री telegram channel पे नहीं हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। अगर आपको कुछ क्वेरी है रिगार्डिंग प्रीमियम ग्रुप को लेकर, अगर आपको कुछ क्वेरी है रिगार्डिंग सेशंस को लेकर, तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे डायरेक्ट व्हाट्सएप करके क्वेरी पूछ सकते हो। CEAT लिमिटेड पे मैं अपने पिछले वीडियो में आप लोगों को एंट्री दिलवाया था। यहाँ पे यहाँ पे 200 EMA पे जब सपोर्ट मिल रहा था, अपने प्रीवियस ब्रेकआउट पे जब मैं एंट्री दिलवाया था CEAT के ऊपर। CEAT में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट भी अचीव हो चुके। अपना सेकंड ब्रेकडाउन लेवल के ऊपर जो मैं लेवल बताया था ब्रेकडाउन का, जिसका मिड रेंज निकाला था, मिड रेंज तक ये गया नहीं, वहां से रिवर्स हो गया। तो हमारे जो शॉर्ट टर्म टारगेट थे वो हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट यहाँ पे थे 1670 पे, एंड हमारी जो एंट्री लेवल थी यहाँ पे थी 1590 पे। शॉर्ट टर्म टारगेट अचीव होने के बाद CEAT लिमिटेड में एक फॉल देखने को मिला। फिर ये 200 EMA का सपोर्ट पकड़ रहा है तो स्टॉक के अंदर रैली ही आएगी। जब ये हमारा ब्रेकडाउन ब्रेक करके कैंडल क्लोजिंग दिया था, जब मैं अपने एसआईपी ग्रुप में पिछले हफ्ते एसआईपी ग्रुप में CEAT लिमिटेड पे 1740 पे भी मैं एंट्री दिलवाया था, और मैं इस हफ्ते आप लोगों को 1670 में भी एंट्री दिलवाने वाला हूं CEAT लिमिटेड पे। क्यों दिलवाने वाला हूं? क्योंकि स्टॉक काफी समय से ओवर सोल्ड नहीं हो रहा था, ओवर बॉट होते हुए अपने ब्रेकडाउन का हाई, अपने ब्रेकडाउन का हाई लेवल देते गया। अब यहाँ से जो फॉल हो रहा है, जिधर 200 EMA का पक्का सपोर्ट पकड़ रहा है, जिधर हम लोग टारगेट कहाँ तक लेके चल सकते हैं, टारगेट 1870 तक लेके चल सकते हैं। 1889 तक का तो ब्रेकडाउन है, पर यहाँ तक का रिस्क नहीं लेते हुए उससे पहले एग्जिट करने की हम लोग कोशिश कर सकते हैं। पर मैं आप लोगों को जो टारगेट दे रहा हूँ वो मैं आप लोगों को 1840 ही दे रहा हूँ, 1870 तक भी मैं नहीं दे रहा हूँ। तो मैं 1870 तक फाइनल टारगेट के लिए कुछ क्वांटिटी लाइक 10% क्वांटिटी छोड़ने की मैं सजेस्ट करता हूँ। अभी स्टॉक के अंदर यहाँ पे मैं आज इसीलिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि हम लोगों को 1670 में एंट्री लेनी है। क्यों लेनी है? स्टॉक ओवर सोल्ड हो गया, सोल्ड होने के बाद स्टॉक RSI 40 का सपोर्ट पकड़ा, डिपेंड अपॉन 200 EMA। उसके बाद ये इसको ब्रेक नहीं करते हुए अप्रिसिएशन दे रहा है। फाइनल क्लबिंग, इम्प्रॉपर क्लबिंग के कारण स्टॉक के अंदर हम लोगों को ह्यूज बिग रैली देखने को मिलेगी। इसीलिए मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करता हूँ, CEAT लिमिटेड में आप 1670 पे बाई करिए, 1740 पे आप एक शॉर्ट टर्म टारगेट लगा सकते हो और 1840 पे आप एक प्रोफेशनल लगा के चल सकते हो। जो शॉर्ट टर्म में एग्जिट कर रहे हैं, एवरेज करने की मेंटेन, एवरेज मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। जो प्रोफेशनल में एग्जिट कर रहे हैं दोस्तों, आप एवरेज कर सकते हो। जो फाइनल टारगेट 1870 के लिए वेट कर रहे हैं दोस्तों, आप लोगों को भी एवरेज मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। तो CEAT के अंदर पोजीशन बन चुकी है, आपको बस एक ही काम करना है, स्टॉक के अंदर एंट्री लेना है। एंड मैं मंडे लाइव मार्केट में आप लोगों को एंट्री देने वाला हूं अपने फ्री telegram channel पे, CEAT लिमिटेड पे। आज जो लेवल्स बताया उसी लेवल्स पे मैं एंट्री दिलवाने वाला हूँ। ऑलरेडी एमएमटीसी पे एंट्री दे चुका हूँ, टाटा पावर पे एंट्री दे चुका हूँ, विप्रो में एंट्री दे चुका हूँ और मैं CEAT में भी शॉर्ट पोजीशन के लिए एंट्री देने वाला हूँ दोस्तों। तो अभी के लिए मैं चलता हूँ। जाने से पहले वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप अभी तक फ्री telegram channel ज्वाइन नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। Thank you.